नमस्कार YouTube channel ANUNIVERSE double two में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे HIGH SPEED STEEL के बारे में, जिसे हम एच एस एस और एच एस से डिनोट करते हैं। HIGH SPEED STEEL को HIGH SPEED TOOL STEEL भी कहा जाता है और यह HIGH ALLOY STEEL की कैटेगरी में आता है, क्योंकि इसमें जो अलोइंग एलिमेंट्स की कंपोजिशन है वो आठ परसेंट से ज़्यादा होती है। तो बात करते हैं कि HIGH SPEED TOOL STEEL या HIGH SPEED STEEL का यह नाम किस लिए पड़ा। इस टाइप के STEEL का यह नाम इसलिए पड़ा कि इस टाइप के STEEL से बने कटिंग टूल को हाई स्पीड पर ऑपरेट किया जाता है मटेरियल की कटिंग करने के लिए। और कह सकते हैं कि HIGH SPEED STEEL पर मटेरियल को कट करने के लिए PLAIN CARBON STEEL जैसे low carbon steel, medium carbon steel, high carbon steel से बने टूल उपयुक्त नहीं होते, जबकि जिस स्पीड पर PLAIN CARBON STEEL से बने टूल प्रयोग होते हैं उससे तो तकरीबन 10 से 15 गुना ज़्यादा कटिंग स्पीड पर HIGH SPEED STEEL से बने कटिंग टूल आसानी से मटेरियल के कटिंग ऑपरेशन को परफॉर्म करते हैं। अब आपको कारण बताते हैं कि क्यों PLAIN CARBON STEEL से बने cutting tool high cutting speed पर उपयोगी नहीं होते। PLAIN CARBON STEEL से बने टूल ज़्यादा हैवी लोड और ज़्यादा स्पीड पर अपने शार्प कटिंग एजिस को रिटेन नहीं कर पाते और हाई स्पीड पर कटिंग ऑपरेशन के दौरान सफिशिएंट हीट डेवलप होती है, जिससे टूल के कटिंग एज का टेम्परेचर रेड हीट तक पहुंच जाता है। और यही कारण है कि रेड हीट होने पर PLAIN CARBON STEEL से बने टूल सॉफ्ट हो जाते हैं, जिससे टूल के शार्प कटिंग एजेस रिटेन नहीं रहते और टूल लंबे समय तक एफिशिएंटली वर्क नहीं कर सकता। तो ऐसी स्थिति में HIGH SPEED STEEL से बने कटिंग टूल ही अपनी हार्डनेस व शार्प कटिंग एजेस को रिटेन कर पाते हैं अप टू 600 डिग्री सेल्सियस तापमान पर भी। और ज़्यादातर HIGH SPEED STEEL में चीफ अलोइंग एलिमेंट टंगस्टन होता है, लेकिन कुछ दूसरे अलोइंग एलिमेंट जैसे क्रोमियम, वेनेडियम, कोबाल्ट, मोलिब्डेनम भी होते हैं। और अगर हम बात करें टंगस्टन की, टंगस्टन बेसिकली हॉट हार्डनेस को इम्प्रूव करता है बाय फॉर्मिंग कार्बाइड्स। कोबाल्ट की बात करें तो कोबाल्ट इम्प्रूव करता है हॉट हार्डनेस को और टूल को वियर रेजिस्टेंस बनाता है। क्रोमियम की बात करें तो क्रोमियम बेसिकली जो टेंडेंसी होती है स्केलिंग की उसको रिड्यूस करता है, कोरोजन रेजिस्टेंस की जो टेंडेंसी है उसको कम करता है। वेनेडियम की बात करें तो वेनेडियम इंक्रीज करता है अब्रेशन रेजिस्टेंस को, कटिंग क्वालिटी को और मोलिब्डेनम हार्डनेबिलिटी को इंक्रीज करता है। तो बात करते हैं कि HIGH SPEED STEEL की क्या-क्या प्रॉपर्टीज़ हैं या इसकी करेक्टरिस्टिक्स क्या-क्या हैं। हीट रेजिस्टेंस मटेरियल है, रेड हार्डनेस, रेड हार्डनेस को हम हाई हार्डनेस भी बोल देते हैं और ये वो हार्डनेस होती है किसी भी मटेरियल की जो रिटेन रहती है एलिवेटेड टेम्परेचर भी, एलिवेटेड टेम्परेचर पर, और इसको इम्पार्ट कर सकते हैं सेकेंडरी हार्डनिंग के द्वारा during tempering. High compressive strength, non deforming properties, मतलब कि ये जो मटेरियल है इसमें रेजिस्टेंस टू डिस्टोर्शन और डायमेंशनल चेंजेस होता है ड्यूरिंग हीट ट्रीटमेंट। उसके बाद आउटस्टैंडिंग वियर रेजिस्टेंस। दूसरा HIGH SPEED STEEL की जो कॉस्ट है वो भी कह सकते हैं कि दूसरों के कंपैरिजन में कह सकते हैं कि मिनिमम कॉस्ट हम कह सकते हैं, क्योंकि रिक्वायरमेंट ये रहती है कि जो STEEL होते हैं वो ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होने चाहिए हमारी रिक्वायरमेंट्स को मीट करने के लिए। और high speed steel close competitor हैं कार्बाइड्स के, क्योंकि कार्बाइड से भी cutting tool material, cutting tools को बनाया जाता है। अब बात करते हैं कि इसकी एप्लीकेशंस क्या-क्या हैं। HIGH SPEED स्पीड जो HIGH SPEED STEEL है इसको ड्रिल्स बनाने में, reamers, milling cutter, lathe planer, shaper के टूल बनाने में, पावर सा ब्लेड बनाने में, वुड टर्निंग में बहुत ज़्यादा प्रयोग किया जाता है, फाइल्स में, हैंड प्लेन ब्लेड, पंचेज और डाइज इत्यादि। ये बहुत सारी एप्लीकेशंस हैं जिसमें HIGH SPEED STEEL का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद HIGH SPEED STEEL बेसिकली तीन टाइप्स के होते हैं, 18 4 1 high speed steel, molybdenum high speed steel, cobalt high speed steel. और इसके टाइप्स को हम हमारी नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा आप इसको लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं अपने दोस्तों के साथ, स्टूडेंट्स के साथ, और ANUNIVERSE 22 को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जल्दी हाजिर होते हैं एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ रहे।